हेलो फ्रेंड्स मैं जय आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल विसेज ग्यान में फ्रेंड्स ये मेरी टैली की सिरीज की पार्ट टू वीडियो है जिसमें मैं आपको आज बताऊंगा कि एजुकेसनल टैली, प्रोफेसनल टैली या जिसे आप लाइसेंस वर्जन टैली बोलते हैं या क्रैक टैली इसमें क्या डिफरेंस होता है ठीक है बहुत से लोग इस बात को लेकर कन्फ्यूज होते हैं ये आज मैं आपको इस वीडियो में किलियर करूँगा इससे पहले कि जो मेरी प्रिवेस वीडियो थी, जो कि पार्ट वन वीडियो थी जिसमें मैंने बताया था कि आप अपने सिस्टम में टैली को डाउनलोड कैसे करेंगे और उसे फिर अपने सिस्टम में इंस्टॉल कैसे करेंगे तो जैसे कि मैंने tally install करना तो बता दिया है तो मेरे system में भी tally install हो चुकी है desktop पर आप देख सकते है tally का icon है इस पर हम double click करेंगे tally को open करने के लिए जैसे ही आपके सामने tally open होगे आपके सामने इस तरीके का interface आएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं startup लिखा हुआ है और यहाँ पर आपको licensing operation आ रहा है activate your license, reactivate your existing license इस तरीके के कई सारे options आ रहे हैं और नीचे में आपको license and services में educational mode लिखा हुआ है तो मैं बता दूँ कि जब आप tally को download करते हैं tally की website से तो आपको educational tally मिलती है यानि यह जो tally होती है यह सिर्फ सीखने के लिए होती है इसमें आप tally को सीख सकते हैं कि tally के अंदर काम कैसे किया जाता है ठीक है अब मैं आपको बताऊंगा कि educational tally, license version tally जिसे हम professional tally भी कहते हैं और crack tally में क्या difference होता है कई लोगों को जो phrases होते हैं यह बात को लेके बहुत ज़दा confusion होती है और friends tally यह सारे right आपको क्यों देती है कि आप tally को free of cost use कर सकें tally यह सारी चीज़े इसलिए देती है ताकि आप tally के साथ used to हो सकें यानि tally को use करना सीख सकें, tally के features को जान सकें क्योंकि अगर आप tally के बारे में ही नहीं जानेंगे तो tally purchase क्यों करेंगे ठीक, tally में काम करना सीख सकें तो जैसे कि कई सारे tally के institute होते हैं जो tally सिखाते हैं student को तो वहाँ पर अगर उनको tally company free में tally न दे तो उस case में क्या सभी student को सिखाने के लिए वो क्या tally purchase करेंगे, tally company से ऐसा तो possible है नहीं क्योंकि tally costly आती है तो इस case में tally company कुछ restriction के साथ आपको educational tally देती है कि आप tally को use करें उसके feature को जाने, अच्छी लगे तो फिर आप tally purchase करें तो अब आप सोच रहेंगे कि tally company ने अगर हमें free में दे दिया है tally को use करने के लिए तो हमें purchase करने की क्या requirement है तो देखिए friends, tally company ने जो आपको educational mode दिया है tally company इतनी बेवकूफ नहीं है कि आपको सारे feature दे देगी educational mode के अंदर आपको इसमें उसने बहुती अच्छी जगे पे restrict करके रखा है ताकि आप license version tally purchase करने के लिए बात दे हो सकें educational tally में जो tally company ने आपको major restrict किया है वो आपको dates के साथ restrict किया है यानि tally में अगर आपको accounts maintain करना है अपने business का अपनी proper accounting maintain करनी है तो आपको dates चाहिए यानि हर दिन की जो transactions आप करके आते हैं उसे आपको record करना होगा tally में तभी तो आप accounts बना पाएंगे तो tally ने क्या किया आपको educational tally तो दे दी क्या आप मेरी tally को free of cost यूज कीजिए और इसमें काम कीजिए मेरी tally को सीखी है लेकिन उसने क्या किया हर मन्त की एक दो या एकतिस तारिक को आप entry कर सकते हैं बाकी किसी date में कोई भी entry नहीं कर सकते हैं यानि अपना कोई भी account एक दो या एकतिस तारिक को maintain कर सकते हैं बाकी किसी date में कोई भी account maintain नहीं कर सकते है tally आपको बाकी date लेने ही नहीं देती है tally के अंदर जैसे अगर एक example के तोर पे आप अगर सीखना चाहते हैं तो मान कर चलिए मैंने जैसे एक company create करके रखी है मान कर चलिए ये company मेरी create है ठीके मैं आपको दिखाना चाहता हूँ अंतर मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि license version और educational tally में क्या difference होता है जैसे अभी मान कर चलिए ये एक तरिकारी है तो मैंने आपको क्या बोला एक दो या एक तिस तरिक आप किसी भी month की ले सकते हैं लेकिन बाकी जो dates होते हैं हर month की वो आप नहीं ले सकते हैं तो जैसे मान कर चलिए मैं दो तरिक ले रहा हूँ तो tally मुझे लेने दे रही है अब मैं तीन तरिक लेना चाहँ tally मुझे आगे बने ही नहीं दे रही है मैं 4 लेना चाहूँगा मैं 5 लेना चाहूँगा मैं 30 तरिक लेना चाहूँगा और टो बैंक रीकंसिलेशन, सिंक्रोनाइज, वेब ब्रॉजर पे आप टैली को कहीं से भी ऑपरेट कर सकते हैं, यह फीचर नहीं दिया है एजूकेसनल मोड में, या इसके लावा अगर बात कीजिए तो रिमोट एकसेस का फीचर नहीं है, इसके लावा बात कीजिए तो इम परसं के लिए यूसफुल नहीं होते हैं, और सभी परसं इतने सारे फीचर यूज नहीं करते हैं टैली में, लेकिन एक जो सबसे मेजर फीचर है, जिसके करनल लोग मजबूर हो जाते हैं, अगर उन्हें टैली अच्छी लगती है, तो वो मजबूर हो जाते हैं, टैली को purchase करने के लिए वो जो है feature है वो date का है कि टैली में सारी date आप ले ही नहीं सकते है friends अब आपको थोड़ा बहुत समझ में आया होगा कि educational टैली में टैली ने क्या-क्या चीजे रेश्टिक्ट करके रखी हैं और मैं बता दूँ कि educational टैली में जो भी आप काम करेंगे वही सेम काम आप license version टैली में कर सकते हैं और वहीं पर जाके कर सकते हैं जो काम आप educational टैली में करेंगे क्योंकि बहुत से फ्रेसर्स इस बात को लेके confused होते हैं कि educational टैली में अलग तरीके से काम होता है और license version अगर हमें लाइसे वर्जन टैली परचेस करने हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा क्या उसके लिए अलग से कोई टैली डाउनलोड करनी होगी और कहां से लाइसेंस परचेस करेंगे तो मैं आपको बता दूँ कि जो लाइसेंस वर्जन टैली होती है वो कोई अलग से टैली नहीं होती है यहीं चीज होती है इसी टैली में अगर मैंने जो मुझे कमपनी सीरियल की देगी या पासवर्ड देगी या जो मैंने मेल आइडि कमपनी के साथ अपनी रजिस्टर डाल दूँगा, तो मेरी Tally license mode में convert हो जाएगी बात समझ रहे हैं, यानि कि अगर आप Tally company को पैसे देंगे तो Tally company कोई Tally नहीं देगी, वो बोलेगी कि आप जाओ, website से Tally का setup डाउनलोड करो, अपने system में install करो, वहाँ पैसे देने के यही educational Tally, license version Tally यानि professional Tally में convert हो जाएगी प्रेंट्स, अब आप सोच रहे होंगे कि हम Tally purchase कहां से कर सकते हैं, तो अगर आपकी city में कोई computer की shop है, तो वहाँ से Tally purchase कर सकते अगर वो Tally बेचते हैं, ठीक है या इसके लब अगर आप उनसे purchase नहीं करना चाते हैं, तो आप Tally के partner से भी purchase कर सकते हैं, और मैं आपको बता दू कि computer की shops में जहाँ पर खास करके HP laptops के distributor होंगे, वहाँ पर Tally मिलने की chances ज़्यादा होगी, क्योंकि HP laptops के साथ, जो Tally company उनका tie-up है, वहाँ पर आपको Tally ज़्यादा तर मिलने की chances होगे, लेकिन अगर आप उनसे purchase नहीं करना चाते हैं, तो आप Tally की official website, जो tallysolutions.com है, यहाँ पर visit करेंगे, partners का यहाँ पर यह tab मिलेगा, अभी Tally की website का interface इस तरीके का, इसलिए यहाँ पर आगे चल कर अगर इसका interface change होता है, तो यही partner आपको कहीं और भी reflect हो सकता है, आपको यहाँ पर click करना है, locate यह partner पर आपको click करना है, don't error करना है, और यहाँ पर अपनी location डालने है, location जैसे मान कर चलिए, मैं यहाँ पर अपना pin code डाल रहा हूँ, ठीक है, pin code डालेंगे, और यहाँ पर जैसे click करेंगे, उसके बाद मुझे यहाँ पर location बताई जाएगी, कि कहाँ पर tally आप purchase कर सकते हैं, यहाँ पर देखें, नाम भी आ गया, 3 star sales and implementation करके कुछ है, और यहाँ पर उनका contact number आ गया, जैमातादी agency यहाँ पर इन्हें तीन star मिले हुए है, रेटिंग मिली हुए है, यह तीन star ठीक है, जैमातादी agency करके हमारे city में एक computer की swap है, उसके लिए यहाँ पर बताया जा रहे हैं, कि वहाँ से आप tally purchase कर सकते हैं, इसी तरीके से मान कर चलिए, आप अपनी city से purchase ही यहाँ पर locate a partner पर click करना है, don't hello करना है और यहाँ पर दिल्ली का pin code डालना है, जो भी दिल्ली का pin code है, जैसे मुझे ध्यान नहीं है कि क्या है, मान कर चलिए मैंने यही डाला, आग या न्यू दैली, यहाँ पर जैसे मैंने डाला दिल्ली के जो भी मतलब partners होंगे, वो आपको reflect होंगे, अब आप इनके साथ बात कीजिए, bargaining कीजिए, और आपको जिसकी service अच्छी लगे, जिसकी cost अच्छी लगे, उसके साथ आप टैली purchase कर सकते हैं, ठीक है, और मैं आपको बता दूँ, कि यहाँ पर आपको rating भी check करनी है, यह आप के उपर depend करता है, आपके काम के उपर depend करता है, सिंगल यूजर का मतलब क्या होता है, कि जो टैली, आप अगर सिंगल यूजर purchase करेंगे, वो आप सिर्फ एक ही system के अंदर operate कर सकते हैं, जिस system में आपने install किया, उसी system में operate कर सकते हैं, अगर आप चाते हैं दूसरे system install करना, तो आपको एक system से टैली को surrender करना होगा, और दूसरे system में भी use कर सकते हैं, लेकिन जब भी use करेंगे, किसी एक system के अंदर use करेंगे, आप अगर दिन में दो बार भी surrender करते हैं, और उसके बाद कभी एक में use करते हैं, कभी दूसरे में use करते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब भी use होगी, सिर्फ एक system के अंदर tally use होगी, और multiple user का मतलब क्या होता है, multi user का मतलब, उसका मतलब यह होता है, कि जैसे office में होते हैं, एक साथ 10 computer लगे हुए हैं, तो वो tally तो बहुत costly आती है, 50,000 प्लस आती है, लेकिन जो single user tally होती है, वो आपको 17,500 नॉर्मली, आपको लोग बोलेंगे, प्लस 18% GST, तो वो value हो जाएगी 21,240 उर्पे के आसपास, लेकिन bargaining होती है, bargaining बहुत ज़्यादा होती है, तो आपको last, मैंने जो purchase की थी, 17,000 में purchase की थी, ठीक है, तो इसी तरीके सापको bargaining करनी, अलग-अलग partners के साथ, जो partner आपको, जितने रुपे में दे दे, जितनी आप bargaining कर सकते हैं, उसके हिसाब से आपको tally मिल जाएगी, लेकिन 17,000 या 16,000 से कम में नहीं मिलेगी, अभी का जो rate है, हो सकता आगे चल कि ये rate increase भी हो जाए, और हो सकता कम भी हो जाए, वो एक अलग बात है, तो friends, अगर मैं आपको simple words में ये बताने की कोसिस करूँ कि educational tally क्या होती है, अब अगर मैं बात करूँ license version tally और professional tally की मतलब एक ही बात है, दोनों का मतलब एक ही चीज होता है, कई लोग license version बोलते हैं, कई लोग professional tally बोलते हैं ठीक है, तो अगर आप इस tally को use करना चाते हैं अपने system में, तो इसके लिए आपको tally कंपनी को पैसे देने होते हैं, तब ही आप इसे अपने system में use कर सकते हैं, तो देखें friends, यह जो मैंने आपको बुला कि license version या professional tally, tally तो यही रहेगी, सिर्फ आप जब company को पैसे देंगे, तो वहाँ से आपको एक password मिलता है, एक key मिलती है, वो key जैसे आप डालेंगे एक serial number मिलेगा, वो जैसे serial number और key आप अपने system में डालेंगे, और अपनी email id वहाँ register कराएंगे, tally company के पास, उसके बाद आपकी tally यह जो educational mode में है, यह आपकी license version mode में convert हो जाएगी, ठीक है, और यहाँ पर आपको नीचे लिख के आएगा, मतलब यहाँ पर आपकी serial की आएगी, जो आपको दी जाएगी company के दौरा, उसके बाद जो आपने mail id रजिस्टर कराई होगी, वो लिख के आएगी, इसके लावे यहाँ पर TSS लिख के आएगा, तो TSS का मतलब क्या होता है, TSS का full form होता है, tally subscription, मतलब कि जिस date को आपने license purchase किया, तैली का, उस time से लेकर, एक साल तक आपका TSS रहता है, उसके बाद expired हो जाता है, यानि एक साल का time period जैसे बीटता है, आपका TSS expired हो जाता है, जैसे for example, कि आपने 10 अगस 2020 में टैली purchase की, तो 9 अगस 2021 के बाद, आपका TSS expired हो जाएगा, ठीक है, अब TSS जो expired हो जाता है, उसके बाद problem क्या होती है, license तो आपको lifetime के लिए मिल गया, आप Tally तो license version में lifetime तक use कर सकते हैं, लेकिन TSS expired होने से क्या problem आएगी, वो समझ लिजे, जैसे आपने license purchase किया, उस time से लेकर एक साल के बीच में, जो भी Tally के latest version आएंगे, जो भी आएंगे, वो आप use कर सकते हैं अगर आपका TSS expired नहीं हुआ है तो, यानि जैसे कि मानकर चलिए कि Tally ने अपने Tally के features में कोई changes किये, खुद से या इसके अलावा मानकर चलिए GST में कोई changes हुए हैं, जिसके कारण Tally ने Tally के features में changes किये, income tax में कोई changes हुए हैं, मतलब law में कोई भी changes हुआ है, जिसके current Tally ने कोई भी changes किये अपने feature में यानि अगर आप insert समझे तो Tally के जो भी latest version है अगर आपका TSS expired नहीं हुआ है तो उसे आप license version में use कर सकते हैं डाउनलोड करके यानि portal से आप उसका latest version डाउनलोड करेंगे और उसके बाद उसे आप अपने system में easily install कर सकते है license version मोड में educational की बात नहीं करा हूँ educational version मोड में तो आप कभी भी किसी भी version को use कर सकते हैं license version मोड में आप तभी use कर पाएंगे जब आपका TSS expired नहीं हुआ होगा तो यानि TSS का मतलब आपने क्या समझा कि जब आपने license purchase किया उस समय से लेकर एक साल की बीच में Tally के जो भी version साइंगे वो आप freely मतलब बिना एक रुपए खर्च किये आप उसे use कर सकते हैं license version मोड में ठीक है इसके लावा और भी कई features होते हैं जो कि TSS अगर expired हो जाता है तो वो सारी features deactivate हो जाते हैं Tally में जैसे कि आप कर remote access यानि एक जगे से बैठे बैठे दूसरे जगे Tally को operate करना जैसे कि team viewer या any desk वगरा के थूँ अप लोग करते हैं वैसे Tally में भी एक feature होता है ठीक है इसके लावा bank reconciliation होती है इसके लावा यानि web browser पे जाकर अपनी Tally को operate करना कहीं भी बैठे हैं वहाँ से बैठे बैठे Tally को connect करके अपने web browser पे use करना इसके लाव और भी कुछ features होते हैं जो कि TSS अगर expire हो जाता है तो वो आप Tally में use नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर मैं normal employees बगरा की बात करूँ normal features की बात करूँ जो कि mostly useful होते हैं TSS की वज़े से मतलब आपको मिलते रहते हैं वो अगर आपका TSS expire हो जाता है तो वो feature सिर्फ day activate हो जाते हैं तो friends आप में से कई लोग ये सोच रहे होंगे कि TSS को renewal कराने के लिए कितने पैसे खर्च हो सकते हैं यानि फिर आपको partners जो है टेली के उन्हें आपको 3600 से 4000 रुपए देने होंगे फिर वो आपको TSS renewal कर देंगे एक साल तक आपका फिर TSS बल जागा यानि extend हो जागा फिर एक साल तक आप उसके जो भी TSS के अंदर जो भी features साते उसे use कर सकते हैं तो देखे friends आप में से कई लोग अभी ये भी सोच रहे होंगे कि क्या TSS को renewal कराना जोड़ी है तो देखे ये आपको अपने काम के हिसाब से देखना होगा अगर आपका काम है कि TSS को मतलब renewal करा के ही काम हो पाएगा तो आप करवाई otherwise कोई जोड़ी नहीं है चैसे मैंने 2017 के बाद से अभी तक अपने TSS को renewal नहीं कराया है यानि 3 साल मेरा बीट गया है मैंने TSS renewal नहीं कराया है मैंने 1 रुपे भी चार्ज नहीं दिया टेली को तो मैं अपना काम कर रहा हूँ easily लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं जो टेली के latest version है मुझे उससे use करना है उसमें जो भी features आने चाहे वो lock के according change हो रहे है या टेली खुद से change कर रही है वो मुझे use करने है या remote access use करना है bank reconciliation use करना है या इसके लावा जो भी features TSS के अंदर आते वो सारे use करने है तो आप TSS को renewal करा लीजे फिर आपका एक साल के लिए extend हो जाएगा period और आप TSS के period में जो भी चीज़े चाहेंगे टेली की वो use कर सकते हैं प्रेंट्स मैं एक बात और किलियर कर दूँ जैसा है कि मैंने बोला कि single user टेली को आप एक ही system के अंदर use कर सकते हैं ठीक है तो अगर आपने मान कर चली एक system के अंदर अपनी टेली को install कर लिया है और अपनी license को activate कर लिया लेकिन कुछ time बाद आपको लगता है कि नहीं अब मुझे इस system के अंदर टेली को नहीं चलाना है तो इस case में आपको एक system के अंदर से उस टेली के license को surrender करना है फिर दूसरे system में आप उसे install करके अपने license को डाल कर use कर सकते हैं ऐसा कई लोग इसलिए भी करते हैं जैसे मान कर चली office में कुछ काम कर रहे हैं काम complete नहीं हो पया घड़ा के करना चाते हैं तो वहाँ अपना आदा काम जितना complete हुआ कर लिया उसके बाद data को pain drive में उठाए और घड़ आ गया भड में जो system है उसमें license को activate किया उसके बाद इसमें काम करने लग गया तो देखे friends जिस system में आप already पहले काम कर रहे थे टैली में license version में अगर आप वहाँ पर उसे surrender नहीं भी करते हैं दूसरे system में जैसे ही आप license को डालेंग और net connect होगी तो वो पूछेगा कि क्या आप पहले system से अपने license को surrender करना चाते हैं तो आप बैठे बैठे दूसरे laptop से भी अपने पहले system का license surrender कर सकते हैं अब बात करते हैं हम crack tally की crack tally में आपको tally company कोई power नहीं देती है कि आप उसे use कीजिए ठीक है ये कोई third person जो की tally company से नहीं है कोई और person जो की मतलब software developer है hacker है या जो भी है वो tally के जो codes है उसे break करता है यानि tally के codes को break कर देता है जिसके बाद वो उसे इस तरीके से design कर देता है कि आप से tally कोई license वगरा नहीं मांगेगी आप simply उसे अपने system install कीजिए और tally license version mode में use होने लग जाएगी ठीक है तो देखिए अगर मैं बात करूँ एक जुलाई 2017 से पहले की जब GST नहीं थी यानि उसे पहले wet था तो wet के time पर tally के जो crack version है आपको easily online मिल जाते थे ठीक है लेकिन GST आने के बाद आपको tally के crack version easily नहीं मिल पाते है अगर कहीं पर आपको online किसी website पर मिलते है या कोई person आपको देता भी है तो अभी जहां तक मैंने सुना है कि कुछ न कुछ वो लोग भी charges आपसे demand करते है wet के time जो tally का crack version मिलता था बिल्कुल free मिलता था लेकिन अभी जो आपको crack version GST का मिल रहा है GST tally version का ये आपको कुछ न कुछ charges demand करते है यानि कोई आपसे 2000 लेगा कोई 3000 लेगा इसमें कई बर आपसे fraud भी होता है आपको कुणाने वर्जन दे दिये जाएंगे पैसे आपसे ले लिये जाएंगे कई बर आपसे पैसे ले लिये जाएंगे आपको सामने से कोई reply नहीं मिलेगा कई बर अगर आपको GST का वर्जन दे भी दिया जाएगा तो हो सकता है कि उस case में आपके GST के वर्जन में अगर कहीं पर कोई प्रॉब्लम आती है तो सामने से कोई भी आपको support नहीं मिलेगा इसके लाब अगर आपको मान कर चलिए उसने genuine मतलब GST का वर्जन दे दिया टेली का ठीक है crack वर्जन उसके बाद होता क्या है कि crack वर्जन में क्या difference होता है कि एक तो आपको टेली कंपनी के तरफ से कोई भी support नहीं मिलेगी ठीक आप ये जो remote access हो गया bank reconciliation हो गया इस तरीके कि जो भी options होते हैं जो कि मैंने बुला था कि TSS expired होने के बाद आप नहीं कर सकते हैं तो ये सारे option आप crack वर्जन में भी use नहीं कर सकते हैं ठीक है खाली crack वर्जन में होता क्या है कि आप जो educational वर्जन में dates वगरा नहीं ले पाते हैं आप crack वर्जन में सारी date ले सकते हैं जैसे कि आप license वर्जन टेली में लेते हैं आप उस version को use कर सकते हैं freely, लेकिन crack version के case में आप वो जो भी version साथ के आएंगे, टैली के, उसे आप educational mode में तो use कर सकते हैं, लेकिन license version mode में use नहीं कर पाएंगे, हाँ, तब use कर पाएंगे जब फिर सामने वाला जिसने टैली के quotes को break किया है, फिर वो जो latest version आए, उसे फिर से break कर कहीं पर भी चाहिए website पर provide करें या कहीं पर भी provide करें, तब आप use कर सकते हैं, तो अब मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि crack version क्या होता है, simple भासा में आप ये समझीए, कि आपके system में जो भी आप applications यूज़ करें, जो भी softwares यूज़ करें, क्या आपने उस कि जो code से उसे break कर दिया गया है, उसे यूज़ करें, उसी तरीके से tally भी है, अगर इसे किसी ने break कर दिया, इसके codes वगरा को और आप free में यूज़ करें, तो ये crack version tally ही है, अगर आप किसी computer के दुकान के जाते हैं, और आप बोलते हैं professional tally डाल कर दो, तो वो आपको कभी ये भी free of cost में license version tally डाल कर नहीं देगा, वो आपको crack version tally ही डाल कर देगा, friends तो अभी तक मैंने आपको ये बताया tally में कि educational tally, license tally और crack tally में क्या difference होता है, अब मैं कुछ और important बातें आपके साथ share करना चाहता हूँ, जैसे कि आप tally के website पर आते हैं tallysolutions.com पर, तो यहा पर 7 days का आपको free trial मिलेगा, जब आप यहाँ पर अपनी details fill करके submit करेंगे उसके बाद, यानि कि 7 दिन तक आप tally को license mode में use कर सकते हैं, trial ले सकते हैं, कि कैसे काम होता है, ठीक है, अगर आप educational mode में कर रहे हैं, तब तो आप lifetime तक कर सकते हैं, trial, लेकिन अगर आप license mode की तरह उ purchase कर लेते हैं, तो उसके बाद अगर आप अपना काम जो भी आपका काम है business का, वो अगर आप tally के जो features आपको purchasing के बाद मिलते हैं, उसमें आप अगर easily कर लेते हैं, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कई बढ़ क्या होता है, कि हम जब अपना काम tally में करते हैं, तो हम tally के जो features आपको मिलते हैं purchase करने के बाद, उसमें वो काम नहीं कर पाते हैं, उन्हें कुछ extra features भी tally में चाहिए होते हैं, अपने business को perfectly run करने के लिए, तो उस case में क्या है, वो add-on purchase करते हैं, tally के लिए tdl file purchase करते हैं, tdl file का full formula होता है tally definition language, ठीक है, यानि अपनी tally को customize कर आते हैं, अब आप सोच रहे होंगे friends की tdl file कहां से मिलेगी, हम tally में extra feature कैसे add कर सकते हैं, तो देखिए ये tdl file आपको कई जगे से मिल सकती है, अगर आपको free में चाहिए, तो कई youtube channel ऐसे हैं, even मेरा channel भी है, जो हमारे पास free material files होती है, वो हम free of cost अपने viewers को provide करते हैं, ठी की होगी, इसके लावा कई channels ऐसे हैं, जो free of cost टdl file provide कराते हैं, क्योंकि वो खुद से टdl file नहीं बनाते हैं, उन्हें भी कहीं से free में मिलती हैं, और आपके साथ free में share करते हैं, और कई ऐसे channels हैं, जो free में टdl file तो कहीं से लाते हैं, लेकिन आपसे पैसे लेते हैं, टdl file जैसी features आप tally में चाते हैं, उसके हिसाब से, वो coding करके आपको एक file देते हैं, जिसे tally के साथ add करने के बाद, आपकी tally उस features को अपने अंदर add कर पाती है, यानि tally जो भी आपकी features है, उसके हिसाब से tally उस feature में convert हो जाती है, ठीक है, तो देखिए friends, इसके लावा, ये त पैसे में आपको देंगे, free में नहीं देंगे, ठीक है, इसके लावा, कई सारे और भी persons है, जो YouTube पे नहीं है, tally के साथ नहीं है, लेकिन उन्होंने tally का course किया हुआ है, तो कई लोग आपको website वगड़ा पे भी मिल जाएंगे, Google पे search करने पर, तो वो लोग भी tally फाइल्स भी करा सकते हैं, इसके लावा, कई लोग market में ऐसे हैं, जो लोग tally use करते हैं, भले उनके, वह मतलब business वैसे नहीं है, उनको जो tally में features मिला है, वो sufficient है, उनके काम के लिए, लेकिन वो लोग अपनी tally को stylus बनाने के लिए, कुछ अलग बनाने के लिए, tutorial files free में भी लेते है purchase भी करते हैं, जैसे कई लोग क्या है, कि tally में क्या है, कि आपका जो invoice बनता है, उसमें आपको manual sign करनी परती है, invoice को print करने के बाद की, कि अगर आप sign करके अपने customer को देना चाते हैं, तो कई लोग क्या करते हैं, कि ऐसी tutorial file बनाते हैं, जिससे कि जो invoice है, उसमें आपकी stamp और sign automatic हो करने के लिए, आपको manually करने की requirement न पड़े, इसी तरीके से कई सारी tutorial files होती है, जिनको अपनी tally में add करने के बाद आप tally को change कर सकते हैं, अपने सुईधा अनुसार, ठीक है, तो देखें friends से ये सारी चीज़े आपको मैं क्यूं बता रहा हूं, आप phrases है, आपको इन सा confuse दोंगे कि ये tutorial क्या होती है, तो इसलिए मैंने आपको बता दिया कि tutorial का काम यही होता है, कि tally में नए features को add करे, मतलब extra features को add करे, इसका मतलब यही होता है, तो ये आप tally के website से भी purchase कर सकते हैं, जो tally यहाँ पर available है, तो जैसे आप product पर जाएंगे, यहाँ पर extension and integration पर जा अब यहाँ पर जो tutorial files available है, उसकी आपको charge बगेरा सब कुस दिख़री है, जो आप चाहें purchase कर सकते हैं, ठीक है, इसके लावा tally पर भी आपको यह option मिलता है, यहाँ पर देखिए, tally में आपको, यहाँ पर यह देख सकते हैं, tally shop, इस पर जैसे click करेंगे, net connect होगी, तो यह से भी जो भी tally के partners हैं, जो भी tdls available है, tally के पास, वो सारी tdls आपको reflect होगी, उसमें से जो purchase करनी है, वो purchase करके tally के साथ add करेंगे, तो tally में वो सारी features change हो जाएगी, ठीक है, तो यह मैंने इसलिए बताया कि कल को मानलीज, आप कहीं पर काम करने जाते हैं, और आपके honor आ नहीं करेगी, तब तक हम कुछ नहीं कर सकते हैं, नहीं, tdl files के through आप tally में changes कर सकते हैं, अपने business के according, इसके इलावा friends मैंने आपको video में tss के बारे में भी बताया है, कि वो tally purchase करने के एक सल के बाद expired हो जाती है, और आपको अगर आप चाहते हैं, तो उसे renew करा सकते हैं, तो renew कैसे कराना है, अगर ये कभी जानना हो आपको, तो उस case में मेरी already video है, उस video के link का आपको इस video के description box में मिल जाएगी, आप उसे देख सकते हैं, ऐसे अभी आपको वो जानने की जवरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने बता दिया कि अगर जानना है, तो video available है मेरे channel पर, इसके लवा friends, अगर आपको tally के rates देखने हैं, जो कि मैंने आपको already बता दिये हैं, website पर देखेंगे, तो आपको जो tally का rate है, वही देखेगा, यहाँ पर bargaining नहीं कर पाएंगे, उनके partner से bargaining कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, कि product पर आप जब click तो आप नीचे जाकर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको pricing reflect हो रही है, यहाँ पर silver का price reflect हो रहा है, gold का reflect हो रहा है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, costing ज्यादा reflect हो रही है, आप buy and offer click करके purchase भी कर सकते हैं, तो friends, अगर आपको tally की website से purchase नहीं करना है, जो कि अगर आप purchase करत या किसी computer shop से purchase करें, बट लेकिन मैंने आपको यह बता दिया, कि आप tally के website से भी purchase कर सकते हैं, तो friends, अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आए, तो please वीडियो को like कीजेगा, ज्यादा से ज्यादा share कीजेगा, और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया, तो subscribe कर लिजेगा, thank you friends for watching my video.